नमस्कार, जोहार आप सभी को। झारखंड में फाइनली एक बहुत बड़ी खुशखबरी आई है, जिसके लिए हज़ारों लोग सड़कों पे उतरे, धरना दिया, प्रदर्शन किया, विधायकों से पर्सनली जाकर मिले, उनसे आग्रह किया, मुख्यमंत्री से भी कुछ लोगों ने जो है बात करी और फाइनली स्कूली साक्षरता विभाग के जो सचिव हैं के रवि कुमार, उन्होंने दी है। इस बारे में आज हम लोग बात करेंगे कि झारखंड में टेट परीक्षा को लेकर क्या अपडेट आई है और नियुक्ति जो छब्बीस हज़ार एक पदों के लिए होने वाली है उस पर क्या अपडेट आया हुआ है। आगे बढ़े उससे पहले आप लोगों को बता दूं, जेटेट 2012 और 16 में दो बार कंडक्ट कराया जा चुका है, जब से झारखंड बिहार राज्य से अलग हुआ है। दो बार परीक्षा ली गई है। अगर उनके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर जो दोनों एग्जाम हुए हैं, चाहे वो वन टू फाइव हो, सिक्स टू एट हो, साइंस हो या फिर एसएसटी के पेपर हो, आप मुझसे ले सकते हो। साथ में आपको मैं बता दूं, उसके सॉल्यूशन पेपर भी आपको साथ में बता दिया जाएगा, आंसर की के साथ आपको अवेलेबल करा दिया जाएगा। यहाँ से मेरी ईमेल आईडी देख लो, your Mithun Singh at the rate Gmail dot com पे मेल कर सकते हो आप मुझे। If you are Instagram then do follow me at the rate I Mithun Singh. वहाँ से आप मुझसे सेवेंटी रुपीज़ में ये previous year question paper acquire कर सकते हो, ले सकते हो। ठीक है, अपना प्रचार प्रसार हो गया। अब जो अपडेट आई है ना, वो मैं आपके साथ साझा कर देता हूँ। और जो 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 भी विद्यार्थी थे जेटेट सोलह वाले ना, जो मन में बहुत उन्होंने गालियां बकी कमेंट सेक्शन में आकर, भगवान उनका भी भला करे। और वो बोलते हैं ना कि आप अगर किसी एक इंसान के साथ लड़ोगे ना, एक इंसान को गिराना चाहोगे तो आप कभी भी आगे नहीं बढ़ सकते, और जिनकी विचारधारा में ही खोट है वो आगे नहीं बढ़ पाएंगे। कितने लोगों ने कहा कि संविधान की तुम्हें बड़ी याद आ गई, मनुवादी हो वगैरह वगैरह। भैया मैं बार बार कहता हूँ, मेरे लिए संविधान से बढ़कर देश में कोई किताब नहीं है। देश संविधान से चलेगा और संविधान के दायरे में आकर सरकारों को भी चलना होगा, हमें और आपको सभी को चलना होगा, चाहे वो जेटेट सोलह पास वाले हैं या फिर नए जेटेट देने वाले हैं। संविधान से बढ़कर इस देश में कोई है नहीं, बार बार मैं दोहराता हूँ। अब देखिए, बात करते हैं नीरज अम्बष्ट जी जो कि पत्रकार हैं, उनके द्वारा ये लेख लिखा गया है, एक आर्टिकल लिखी गई है कि झारखंड में छः वर्षों से शिक्षक पात्रता परीक्षा नहीं हुई, जिसका खामियाजा जो है पारा शिक्षकों को भुगतना होगा। देखिए, सरकार आपको पता ही है, एनसीईटी की गाइडलाइन कहती है कि बिना पात्रता परीक्षा के आप टीचरों को बहाल नहीं कर सकते हो, रख नहीं सकते हो, चाहे वो संविदा पे हैं या फिर किसी और तरह से। तो कुल मिलाकर बात है कि झारखंड में छः सात सालों से तो एग्ज़ाम हुआ ही नहीं है, 2016 में आखिरी बार एग्ज़ाम हुआ है। तो ऐसे में सरकार ने अब क्या करा है कि देखिए क्या क्या बातें लिखी गई है, वहाँ से देख लीजिए। अड़तालीस हज़ार पारा शिक्षक जो है एग्ज़ाम ही नहीं दे पाएंगे, नियुक्ति जो एग्ज़ाम होने वाली है ना छब्बीस हज़ार एक पदों की, तो ये पारा टीचर भी एग्ज़ाम नहीं दे पाएंगे। अब जो नए जेटेड वाले हैं जो एग्ज़ाम देकर जॉब लेना चाहते थे वो भी एग्ज़ाम नहीं दे पा रहे हैं। ये तो अड़तालीस हज़ार सिर्फ पारा शिक्षक हैं। अगर मैं बात करूँ ना तो पाँच लाख स्टूडेंट हैं जो कि जिन्होंने बीएड करा है, डीएलएड करा है, पैसे कर्ज लेकर, किसी ने ज़मीन गिरवी रख दी है, रजिस्ट्री लगा दी है और उन्होंने बीएड करा है, उधार लेकर, कर्ज लेकर जो है बीएड करा है, सूद के पैसे से लेकर बीएड करा है। कुछ लोग जेटेट 16 वाले मुझे कमेंट सेक्शन में बोल रहे थे कि जेटेट 16 वाले को क्या मोदी जी ने पैसे दिए थे? अरे भैया, आपने भी बिल्कुल सही बात है, आपने भी अपने माँ के गहने गिरवी रख के बीएड किया है। मैं आपके स्ट्रगल को कम नहीं आंक रहा हूँ, लेकिन जिस तरह से आप जो है ना सिर्फ अपनी स्वार्थ के लिए जो है लोगों को पीछे छोड़ना चाहते हो, अपने छोटे भाइयों बहन को पीछे छोड़ना चाहते हो कि भैया तुम परीक्षा में मत शामिल हो, हम बैठेंगे और चार में से एक की नौकरी लग जाएगी। मैं ये पूछना चाहता हूँ, सरकार के लिए भी ये फ़ायदेमंद है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग एग्ज़ाम में शामिल हो। इससे क्या होगा ना, अच्छे टीचर मिलेंगे, याद रखिएगा, अच्छे शिक्षक मिलेंगे और वो शिक्षक ना क्वालिटी एजुकेशन दे पाएंगे। अब सपोज कर लो कि चार अंधा, लूला, गूंगा, बहरा, देखिए विकलांग या दिव्यांग लोगों से मेरी ये सिर्फ एक मेटाफर है यूज़ करने के लिए, अगर ये चार बेवकूफ़ लोग एग्ज़ाम में बैठे और किसी एक का ही सिलेक्शन हो जाए चार बेवकूफ़ बेवकूफ़ों में, तो ये अच्छा है कि आठ अच्छे लोग बैठे हैं या दस अट्ठारह अच्छे लोग बैठे और उनमें से किसी एक का सिलेक्शन हो, तो एजुकेशन क्वालिटी कहाँ जाएगी। इन्होंने 2016 के बाद कोई और परीक्षा पास नहीं करी है, इसलिए बेरोज़गार बैठे हैं ना ये। और जो बोलते हैं कि नहीं भैया आ लो एग्ज़ाम में देख लो, हम में भी क्वालिटी है, तो अच्छी बात है ना, तो एग्ज़ाम दे लो ना हम लोगों के साथ, नए विद्यार्थियों के साथ एग्ज़ाम दे लो और पता चल जाएगा कि कितना दूध और कितना पानी है, आपके अंदर क्वालिटी है तो देख लेते हैं। फिलहाल देखिए मुद्दे की अगर मैं बात करूं, सीधी सीधी बात है, के रवि कुमार जो कि सचिव हैं, सचिव का मतलब इतना ही समझ लो, ये स्कूली शिक्षा और साक्षरता विभाग के मालिक हैं, इनके द्वारा नीतियां बनाई जाती है, ये आईएएस ऑफिसर हैं। अब देखिए इन्होंने क्या कहा है, क्या स्टेटमेंट इनकी जारी हुई है। शिक्षक पात्रता परीक्षा नियमावली में संशोधन किया जा रहा है, यानी कि एक प्रोसेस चल रही है जिसमें नियमावली में ये संशोधन किया जाएगा कि अगले चरण में होने वाली नियुक्ति से पहले बात हो रही है छब्बीस हज़ार एक शिक्षकों की जो नियुक्ति होने वाली है उसकी, कि एक जो है ना पहले शिक्षक पात्रता परीक्षा आयोजित करा ली जाएगी, यानी कि जेटेट परीक्षा होगी। सबसे पहले उन लोगों को नमन कीजिए, सैल्यूट कीजिए जिन भाइयों बहनों ने हमारे आपके लिए हाई कोर्ट में अपने पैसे से, अपने टाइम से हम लोगों के लिए कोर्ट में जाकर केस लड़ा। भले निर्णय आए, अभी वो पेंडिंग है मामला, लेकिन जिन लोगों ने आपके और हमारे लिए जो है कोर्ट में जाकर अपना कीमती समय और पैसे खर्च किए हैं, उन सभी को दिल से धन्यवाद है जिन्होंने अपने समय से जो है बढ़कर हमारी प्रायोरिटी को समझा है। और वो बोलते हैं ना बटरफ्लाई इफेक्ट, अगर एक छोटी सी तितली ग्लेशियर में भी पंख हिलाती है ना, उसका प्रभाव हमारे और आपके लाइफ में पड़ता है। तो हाई कोर्ट में ये लोग गए और देखिए सरकार के ऊपर प्रेशर तो बढ़ ही रहा था कि भैया आपको जो है हर हाल में एक जेटेट परीक्षा तो लेनी ही होगी। एनसीईटी हर साल कहती है कि एक एग्ज़ाम आपको लेना पड़ेगा। तो ऐसे में अब क्या होगा, अब देखिए एक जेटेट की परीक्षा आपको जल्द ही देखने को मिलेगी। आकलन परीक्षा जो है हो रही है 20 जुलाई से, उसके बाद आपको जेटेट की परीक्षा देखने को मिलेगी और फिर 26,000 शिक्षकों की नियुक्ति भी आपको देखने को मिलेगी, जिसमें एक नया जेटेट होगा। उसके बाद लाखों कैंडिडेट इसमें शामिल हो पाएंगे। तो चलिए इस बारे में और भी बात करेंगे और भी जानकारियां आपको साझा करेंगे। वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। Have a good day.